नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand सरकार कोरोना संक्रमण की रोकथाम को लेकर तैयार। देश में कोरोना संक्रमण की स्थिति को लेकर Jharkhand सरकार गंभीर है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि ये हमारे संज्ञान में है और परिस्थिति को देखकर बहुत जल्द सभी को इससे अवगत कराएंगे। वहीं स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि इससे निपटने के लिए राज्य सरकार तैयार है, साथ ही पर्याप्त उपाय किए गए हैं। बता दें, देश समेत Jharkhand में कोरोना की दस्तक से सभी अलर्ट हैं, राज्य सरकार भी अलर्ट मोड में है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि कोरोना संक्रमण का मामला हमारे संज्ञान में है। कहा कि परिस्थितियों को देखते हुए बहुत ही जल्द सभी को इससे अवगत कराएंगे। उन्होंने कहा है कि पहले की तरह इस बार भी संक्रमण की रोकथाम को लेकर अभी से हम अलर्ट हैं। हालांकि उन्होंने राज्यवासियों से एहतियात बरतने की अपील की है। कहा है कि सरकार के साथ साथ आप भी अलर्ट रहे, सभी के सहयोग से इस राज्य में संक्रमण को बढ़ने नहीं देना है। वहीं राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि राज्य सरकार कोरोना संक्रमण की रोकथाम को लेकर तैयार है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री के साथ बातचीत हुई है। पिछली बार भारत सरकार ने कोरोना को हल्के में लिया था, लेकिन इस बार केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने इस पर गंभीरतापूर्वक पहल की है। राजधानी समेत राज्य के विभिन्न हिस्सों में 24 दिसंबर से बादल छाने के आसार हैं, लेकिन इसके कारण बारिश होने की संभावना बहुत ही कम है। हल्के बादल छाने के कारण मौसम में व्यापक बदलाव कम होगा। रात के तापमान में वृद्धि हो सकती है, लेकिन दिन के तापमान में मामूली कमी आ सकती है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में एक निम्न दबाव बना है, लेकिन इसका असर Jharkhand पर कम पड़ेगा। केवल आंशिक बादल छाएंगे। वहीं 27 दिसंबर तक इसका असर रहेगा। राज्य में ठंड कायम है। दिन के दौरान सर्द हवा का रुख शांत रहा, इससे खिली धूप के कारण ठंड से राहत मिली है। राजधानी समेत राज्य के कई जिलों में न्यूनतम तापमान में कमी आई है। रेलवे ग्रुप डी रिजल्ट और कट ऑफ जारी। रेलवे में ग्रुप डी के लिए आयोजित भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाले एक करोड़ से अधिक उम्मीदवारों के लिए महत्वपूर्ण अपडेट है। बता दें, रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी ने ग्रुप डी के एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर पदों पर भर्ती के लिए हुई परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया है। नतीजा आरआरबी के वेबसाइट पर उपलब्ध कराए जा रहे हैं। ऐसे में पटना, Ranchi, मुजफ्फरपुर, प्रयागराज, भोपाल, बिलासपुर, मुंबई समेत अन्य क्षेत्रों का रिजल्ट आप चेक कर सकते हैं। गढ़वा में नहीं थम रहा तेंदुआ का हमला, दो बाघ का वीडियो वायरल। गढ़वा जिले में तेंदुआ का हमला थमने का नाम नहीं ले रहा है। तेंदुआ हर दिन किसी न किसी घटना को अंजाम दे रहा है। ताज़ा घटना में गुरुवार को चीनिया के सिंधे गांव में तेंदुआ ने किसान बिंदु यादव के एक बछड़े पर हमला किया है। इस हमले में बछड़ा बुरी तरह घायल हो गया है। वन प्रमंडल पदाधिकारी दक्षिणी शशि कुमार ने इसकी पुष्टि भी की है। उन्होंने बताया है कि गुरुवार को तेंदुआ ने बछड़े पर हमला किया, लेकिन वह उसे मारकर खा नहीं पाया।
वहीं दो बाघ का वीडियो भी वायरल हुआ है। हालांकि वन विभाग इसकी पुष्टि नहीं कर रहा, लेकिन वीडियो के वायरल होने के साथ लोगों में दहशत का माहौल देखा जा रहा है। इधर तेंदुआ पलामू टाइगर रिजर्व से काफ़ी दूर होता जा रहा है। सिंदे गांव, जहां गुरुवार को तेंदुआ का हमला हुआ, वह पीटीआर से करीब 70 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। Jharkhand में कोरोना को लेकर अलर्ट, लॉकडाउन की स्थिति पर चिंता। चीन समेत अन्य देशों में एक बार फिर बढ़ते कोरोना संक्रमण के मामले को देखते हुए देश समेत Jharkhand भी अलर्ट है। एक बार फिर लॉकडाउन की स्थिति उत्पन्न न हो, इसके लिए लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। साथ ही कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का पालन करना अब जरूरी हो गया है। मालूम हो कि चीन के अलावा जापान, अमेरिका, कोरिया और ब्राजील में अचानक कोरोना संक्रमण वृद्धि को देखते हुए केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को सतर्कता बरतने का निर्देश दिया। इसके बाद Jharkhand सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने टेस्ट, ट्रैक, ट्रीट, टीकाकरण की रणनीति का पालन करने का निर्देश दिया है। वेरिएंट का पता लगाने के लिए सभी संक्रमितों की जीनोम सीक्वेंसिंग कराने को भी कहा गया। इधर रिम्स में संक्रमित के भर्ती होने के बाद अधीक्षक डॉक्टर हरिंद्र बिरुआ की अध्यक्षता में बैठक हुई है। इसमें संक्रमण के फैलाव को कैसे रोका जाए, इस पर चर्चा की गई। Jharkhand के नौजवानों के लिए सरकार प्रतिबद्ध, मुख्यमंत्री। विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अनुपूरक बजट पर चर्चा के बाद कहा है कि सरकार का प्रयास था कि राज्य के मूलवासियों व आदिवासियों के लिए नियोजन नीति बनाई जाए। ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि इसके पहले जो राज्य में नौकरी लेकर आए थे वे न तो यहाँ की संस्कृति और न ही यहाँ की भाषा से परिचित थे। वे यहाँ क्या कर रहे होंगे यह समझा जा सकता है। सरकार इस राज्य के सवा तीन करोड़ लोगों के प्रति प्रतिबद्ध है। Jharkhand उच्च न्यायालय से नियोजन नीति रद्द होने के बाद से ही नौजवान धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। सरकार इस पर गंभीरता से विचार कर रही है। हमारा प्रयास है कि विधि सम्मत और संवैधानिक रूप से राज्य के बच्चों और नौजवानों के हक में निर्णय लिया जाए। पर्यावरण पर्यटन के क्षेत्र में होगा विकास, रोजगार को मिलेगा बढ़ावा। Jharkhand पर्यटक व्यापार पंजीकरण नियम के अंतिम प्रारूप को तैयार करने के लिए पर्यावरण निदेशक अंजलि यादव की अध्यक्षता में गुरुवार को होटल बिरसा बिहार में Jharkhand पर्यटन विभाग की समीक्षा बैठक हुई। इसमें यादव ने मौजूद राज्य के सभी स्टेक धारक, ट्रेवल एजेंट, एफजेसीसीआई अध्यक्ष, यात्रा व व्यापार उद्योग के स्टेक धारक, परिवहन सेवा प्रदाता, होटल व्यवसायियों को पर्यटन क्षेत्र में जुड़े कई निर्देश दिए। उन्होंने कहा है कि विभाग राज्य में पर्यावरण पर्यटन के क्षेत्र में कई सार्थक पहल शुरू करने जा रहा है, जिससे राज्य के बहुत से पर्यटन स्थल शामिल होंगे। बताया गया है कि पर्यटन स्थलों पर सैलानियों की सहजता के लिए आवासीय सुविधाओं को सुगम स्वरूप दिया जाएगा। बैठक में राज्य के सोशल मीडिया की सहभागिता देखने को मिली है।
Jharkhand के स्कूली बच्चों का दस्तावेज से मैच नहीं कर रहा आधार। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं को प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति देने के लिए उनका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो रहा है। इसमें छात्र छात्राओं के दस्तावेज के साथ साथ उनके आधार कार्ड की जानकारी देनी पड़ रही है, लेकिन स्कूल के दस्तावेज व आधार कार्ड के दस्तावेज की जानकारी नहीं मिल पा रही। सबसे ज़्यादा परेशानी उनके नाम को लेकर है। बता दें, छात्र छात्राओं के नाम की स्पेलिंग अलग हो जाने से प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं हो पा रहा है। स्कूल के दस्तावेजों में किसी का नाम संदीप है तो आधार कार्ड में परेशानी हो रही है। Jharkhand में नब्बे फीसदी बुजुर्ग ने नहीं ली बूस्टर डोज। कोरोना के अब तक के कहर पर गौर करें तो यह बुजुर्ग के लिए सर्वाधिक नुकसानदायी है। वहीं इससे बचाव में व्यक्तिगत सावधानी के साथ साथ टीकाकरण उतना ही कारगर है। इसके बावजूद राज्य के बुजुर्गों में इसको लेकर लापरवाही साफ दिख रही है। राज्य के करीब नब्बे फीसदी बुजुर्ग कोरोना के बूस्टर डोज नहीं लिए हैं, क्योंकि अभी भी नवासी फीसदी से अधिक बुजुर्गों साठ प्लस ने कोविड टीके की बूस्टर डोज नहीं ली। आंकड़ों की बात करें तो राज्य में साठ से अधिक उम्र के बुजुर्गों की अनुमानित संख्या बत्तीस पॉइंट तीन एक लाख है, जिसमें से अभी तक तीन पॉइंट छः सात लाख ने ही बूस्टर डोज ली है। अलग सरना कोड मांग मामला। पूर्व सांसद और आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष शान खान मुर्मू ने कहा है कि यदि भाजपा व आरएसएस चाहते हैं कि आदिवासी समुदाय उनके साथ चले तो उन्हें जनजातीय समुदाय को अलग सरना कोड देना होगा। वे गुरुवार को मोराबादी मैदान में आदिवासी सेंगेल अभियान की ओर से आहूत मातृभूमि मातृभाषा विजय दिवस सभा में बोल रहे थे। सभा का आयोजन 22 दिसंबर 1855 को संथाल परगना एसपीटी एक्ट स्थापित होने व 22 दिसंबर 2003 को संथाली भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल कराने के लिए किया गया था। सालखन ने कहा है कि यदि केंद्र सरकार 20 जनवरी तक सरना कोड नहीं देगी तो आदिवासी बहुल राज्यों में राष्ट्रीय स्तर पर रेल रोड पर चक्का जाम किया जाएगा। मुर्मू ने कहा है कि वे ईसाइयों की डीलिस्ट के समर्थन में हैं। साथ ही बोले कि यदि राजनीतिक लाभ के लिए कुर्मी महतो को एसटी का दर्जा मिला तो इसका भी विरोध होगा। धन्यवाद।